नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Agriculturerevolution में। आज हम कवर करेंगे Black Revolution को। इससे पहले ऑलरेडी काफ़ी रिवोल्यूशन मैंने कवर किए हैं, जैसे blue revolution, green revolution, pink revolution, golden revolution, golden fibre revolution, white revolution. सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे या फिर आप मेरी प्लेलिस्ट में जाइए Agriculturerevolution, वहाँ पे आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। तो आज हम कवर करेंगे Black Revolution को, जिसकी शुरुआत Petroleum Production को इंक्रीज़ करने के लिए हुई थी। इससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हम कवर करेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK tech, geography, science, environment and ecology की तमाम वीडियोस के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट और CurrentAffairs के बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए दोस्तों, Black Revolution ये एक टर्म है जिसे कोइन किया गया था पेट्रोलियम इंडस्ट्री में ड्रास्टिक ग्रोथ और डेवलपमेंट को रिप्रेजेंट करने के लिए। पेट्रोलियम इंडस्ट्री में जो ड्रास्टिक ग्रोथ और डेवलपमेंट हुई, उस डेवलपमेंट और उस ग्रोथ को रिप्रेजेंट करने के लिए इस टर्म को कोइन किया गया Black Revolution. ये जो ईरा है दोस्तों Black Revolution का, इस ईरा में पेट्रोलियम इंडस्ट्री में टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हुई और इसके साथ-साथ कई ऐसी पॉलिसीज़ बनाई गई जिससे पेट्रोलियम इंडस्ट्री में और ज़्यादा ग्रोथ और, और ज़्यादा डेवलपमेंट हो। इसकी वजह से पेट्रोलियम की प्रोडक्शन और कंजम्पशन में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हुई। ड्रास्टिक ग्रोथ और ड्रास्टिक डेवलपमेंट हमें इस इंडस्ट्री में देखने को मिली। लेकिन अब यहाँ पे सवाल आता है कि अच्छा, इसका नाम Black Revolution क्यों पड़ा? ऐसा इसलिए क्योंकि जो पेट्रोलियम है, क्रूड ऑयल होता है, उसको ब्लैक गोल्ड भी बोलते हैं, क्योंकि इसकी हाई वैल्यू होती है, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू होती है क्रूड ऑयल की, इसलिए इसको ब्लैक गोल्ड भी बोलते हैं। अब क्योंकि क्रूड ऑयल को ब्लैक गोल्ड भी बोलते हैं, इसलिए इस रिवोल्यूशन का नाम Black Revolution रखा गया। इस रिवोल्यूशन का जो ओरिजिन है यह 1975 में हुआ, जब इंडियन गवर्नमेंट ने यह देखना स्टार्ट किया कि किस प्रकार से हम Petroleum Production को एक्सेलरेट कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं इथेनॉल की मदद से। इथेनॉल का यूज़ करके किस प्रकार से हम Petroleum Production को एक्सेलरेट कर सकते हैं, इंक्रीज़ कर सकते हैं, इसको देखने का, इसके ऊपर रिसर्च करने की शुरुआत इंडियन गवर्नमेंट ने 1975 में करी थी। Petroleum Production अगर हम इथेनॉल की मदद से करें, जो कि रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है और शुगर इंडस्ट्री का बाय प्रोडक्ट है, तो हम पेट्रोलियम को इको फ्रेंडली एनर्जी रिसोर्सेज की मदद से जनरेट कर सकते हैं। इको फ्रेंडली है ना। अब हम शुगर इंडस्ट्री का बाय प्रोडक्ट ले रहे हैं इथेनॉल और उसकी मदद से Petroleum Production कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हम इको फ्रेंडली एनर्जी रिसोर्सेज का यूज़ करके Petroleum Production को बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। तो इससे हमारे एनवायरनमेंट में भी कम नुकसान पड़ रहा है और उसके साथ साथ हमारी कंट्री की पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है तो उसमें जो एनर्जी और पेट्रोलियम की डिमांड है जो बढ़ती ही जा रही है, उसको मीट करने में भी हमें काफ़ी फ़ायदा, हमें काफ़ी ईजी हो जाएगा। Black Revolution भारत में शुरुआत किस मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, ministry of petroleum and natural gas के द्वारा। यहाँ पर एक इनिशिएटिव की भी शुरुआत हुई जनवरी 2003 में, इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल प्रोग्राम। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
Black Revolution के साथ कौन सा प्रोग्राम जुड़ा हुआ है, सीधा सवाल पूछा जा सकता है, इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल प्रोग्राम। अब यहाँ पे देखो, क्योंकि इसकी शुरुआत ministry of petroleum and natural gas ने करी, इसलिए इसका कोई भी स्पेसिफिक फादर नहीं है। अदरवाइज़ अगर आप वाइट रिवोल्यूशन देखें, ब्लू रिवोल्यूशन देखें, ग्रीन रिवोल्यूशन देखें, पिंक रिवोल्यूशन देखें, एवरग्रीन रिवोल्यूशन देखें, रेनबो रिवोल्यूशन देखें, इन सारे रिवोल्यूशंस को मैं अच्छे से ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। इन सारे रिवोल्यूशंस को जब मैंने कवर किया तो हर एक का मैंने आपको फादर भी बताया है कि एक्स वाई जेड जो रिवोल्यूशन है इसका कौन सा फादर है। मगर यहाँ पे इस रिवोल्यूशन का, Black Revolution का कोई फादर नहीं है, क्योंकि इसकी शुरुआत ministry of petroleum and natural gas ने करी है। अब देखो इसकी शुरुआत हुई क्यों। जो हमारे प्राइमरी एनर्जी रिसोर्सेज हैं कमर्शियल कंजम्पशन के लिए, उनके ऊपर अपनी जो रिलायंस है उसको डिक्रीज़ करना। इसके साथ साथ हम फॉरेन कंट्रीज़ के ऊपर क्रूड ऑयल के इंपोर्ट के लिए डिपेंडेंट हैं। हम बहुत ज़्यादा क्रूड ऑयल फॉरेन कंट्रीज से मंगवाते हैं, तो उसके डिपेंडेंस को भी रिड्यूस करना, ये भी इसका एक एम था। अब आज के समय आप सब जानते हैं कि हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक व्हीकल का या हाइड्रोजन के साथ चलने वाले व्हीकल्स का या सीएनजी के साथ चलने वाले व्हीकल्स का प्रचलन काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। हमारी जो गवर्नमेंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा इन सब चीज़ों को प्रोत्साहित कर रही है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ाने के लिए हमारी गवर्नमेंट ने FAME India Scheme को लॉन्च किया है। इसके साथ साथ एक और टेक्नोलॉजी काफ़ी खबरों में थी, दैट इज़ E-Retrofitement, जहां पे जो नॉर्मल कार होती है उसको भी इलेक्ट्रिक गाड़ी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। इन दोनों को मैंने अच्छे से अलग वीडियोज़ में कवर किया है, ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, सीधा सवाल पूछा जा सकता है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब आती है इंक्रीज प्रोडक्शन। देखिए Black Revolution का एम क्या है कि सिग्निफिकेंटली Petroleum Production को हम इंक्रीज़ करें ताकि हमारे भारत में एनर्जी की जो राइजिंग डिमांड है, जो डिमांड बढ़ रही है, उसको हम मीट कर सकें। फिर आता है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स। यहाँ पे काफ़ी टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस हुई और पेट्रोलियम की एक्सट्रैक्शन, प्रोसेसिंग और डिस्ट्रीब्यूशन में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स भी हुई। फिर आता है इकोनॉमिक ग्रोथ। Black Revolution जो है उसका एम है कि इकोनॉमिक ग्रोथ को स्टिमुलेट किया जाए और फॉरेन इंपोर्ट्स के ऊपर, फॉरेन कंट्रीज़ के ऊपर क्रूड ऑयल के इम्पोर्ट के ऊपर हमारी जो डिपेंडेंस है उसे भी काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज़ किया जाए। पॉलिसी चेंजेस, Black Revolution की वजह से काफ़ी लॉ और पॉलिसीज़ में चेंजेस आए ताकि एक फेवरेबल एनवायरनमेंट बनाया जा सके पेट्रोलियम इंडस्ट्री की ग्रोथ और उसकी डेवलपमेंट के लिए। अब आता है सस्टेनेबल एनर्जी अल्टरनेटिव्स के लिए एक शिफ्ट। देखिए हालांकि हमने Petroleum Production को बूस्ट तो करना है, लेकिन इसके साथ साथ Black Revolution का एम ये भी है कि हम सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को भी इनकॉर्पोरेट करें। इसलिए ऑयल का अल्टरनेटिव हमने बायोफ्यूल का यूज़ चुना, जिससे हम ग्रीन हाउस एमिशंस को भी कम कर सकें और एनवायरमेंटल इम्पैक्ट को भी रिड्यूस कर सकें। अगर कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स की बात करें Black Revolution की, सबसे पहले आता है टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन।
यहाँ पे Black Revolution का करेक्टरिस्टिक यही है कि यहाँ पे इनोवेटिव और एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया पेट्रोलियम की प्रोसेसिंग और उसके एक्सट्रैक्शन के लिए। अब यहाँ पे कौन कौन सी इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस आती हैं? डीप सी ड्रिलिंग है, हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग है और ऑटोमेटेड रिफाइनरीज हैं। फिर आता है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। देखिए Black Revolution की वजह से सिग्निफिकेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुई है, जिसमें रिफाइनरीज, पाइपलाइंस और स्टोरेज फैसिलिटीज़ की एक्सपेंशन आती है। फिर आता है एनवायरमेंटल कंसिडरेशन। देखिए अब हालांकि increasing Petroleum Production, Petroleum Production का इंक्रीज यही एक फोकस था Black Revolution का, लेकिन यहाँ पे प्राइमरी एनवायरमेंटल कंसर्न्स को भी अकाउंट में लिया गया और यहाँ पे सारे वो एफर्ट्स को लगाने की बात हुई जो कि एनवायरमेंटल इम्पैक्ट जो है पेट्रोलियम एक्सट्रैक्शन और उसके यूज़ का, उसको मिटिगेट करने के लिए इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमिक कंट्रीब्यूशन की बात करें तो जो Black Revolution है उसने ग्लोबल इकोनॉमी में भी काफ़ी सिग्निफिकेंटली अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। काफ़ी वाइटल रोल प्ले करता है ये गुड्स के प्राइजेस को इन्फ्लुएंस करने के लिए, एक्सचेंज रेट्स को और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को इन्फ्लुएंस करने के लिए। कुछ इंपॉर्टेंट चैलेंजेस की बात करें तो देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि हमने आपको बताया कि जो इथेनॉल जिसकी यूज़ से Petroleum Production को बढ़ाने की बात हुई, ये शुगर का बाय प्रोडक्ट है। तो अभी यहाँ पे क्योंकि ये शुगर मिल्स के बाय प्रोडक्ट में प्रीडोमिनेंटली प्रोड्यूस होता है, तो यहाँ पे इसकी प्रोडक्शन में भी काफ़ी कंस्ट्रेंट्स आई, बहुत कम यहाँ पे हमें इथेनॉल जो है वो मिला। इसने हमारी जो रिक्वायर्ड पेट्रोल की डिमांड थी उसमें आधी डिमांड को ही फुलफिल किया। तो बायोइथेनॉल की इनएडिक्वेट प्रोडक्शन और फ्लक्चुएटिंग प्राइसेस एक बहुत बड़ा चैलेंज था। इसके साथ साथ इथेनॉल को हैंडल करना भी काफ़ी मुश्किल है क्योंकि इथेनॉल जो है वो बहुत ही ज़्यादा फ्लेमेबल सब्सटेंस है। तो यहाँ पर स्ट्रिंजेंट सेफ्टी और रिस्क प्रिकॉशंस भी काफ़ी ज़रूरी हैं प्रोडक्शन स्टेजेस में, जो कि इस पूरी की पूरी प्रोसेस को और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर देती है। फिर आता है Black Revolution जो है उसमें शुगर केन, क्योंकि ये शुगर इंडस्ट्री का बाय प्रोडक्ट है, तो शुगर केन की लिमिटेड अवेलेबिलिटी भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो कि की सोर्स है इथेनॉल की प्रोडक्शन के लिए। अब यहाँ पे अगर आप मानो कि एग्रीकल्चर लैंड का सिग्निफिकेंट पोर्शन भी हम डेडिकेट कर दें अगर सिर्फ शुगर के लिए, तो इसकी वजह से जो बाकी क्रॉप प्रोडक्शन है ये काफ़ी ज़्यादा डिसरप्ट हो जाएंगी और इसकी वजह से इन्फ्लेशन भी हो सकता है, तो हम ऐसा भी नहीं कर सकते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। फिर कुछ वायबल अल्टरनेटिव्स आते हैं जैसे कि जेट्रोफा सीड्स, लेकिन अब इसका ऑयल भी पोटेंशियली बायोफ्यूल में कन्वर्ट करने के लिए इनएडिबल है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस जो है वो मार्केट में देता है। लेकिन इतने ज़्यादा चैलेंजेस के बाद भी Black Revolution जो है उसकी काफ़ी पॉजिटिव आउटकम्स हमें देखने को मिली हैं। काफ़ी पॉजिटिव आउटकम या पॉजिटिव इम्पैक्ट रहा है Black Revolution का, और इसकी वजह से जो बायोफ्यूल की जनरेशन हुई उससे कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड की जो इमिशन है वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हुई और इसकी वजह से जो एयर पोल्यूशन है उसमें भी कम कॉन्ट्रीब्यूशन हुआ है। Petroleum Production जो है उसने काफ़ी ज़्यादा ड्रामेटिक राइज देखा है Black Revolution की वजह से। Black Revolution की वजह से पेट्रोलियम इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट हुई हैं।
अब इसकी वजह से टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हुई हैं, एफिशिएंसी और जो प्रोडक्टिविटी है पेट्रोलियम इंडस्ट्री की वो भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हुई है और इसने सिग्निफिकेंटली हमारी इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट भी किया है। इसने ट्रेड गुड्स के प्राइजेस को इन्फ्लुएंस किया है। इसने सब्सटेंशियल अमाउंट ऑफ रेवेन्यू भी हमें प्रोवाइड किया इस देश को हमारे पेट्रोलियम रिजर्व्स की मदद से। अब हालांकि Black Revolution ने Petroleum Production को इंक्रीज़ तो किया, लेकिन इसके साथ साथ जो एनवायरमेंटल कंसर्न्स होते हैं पोटेंशियल पॉल्यूशन और क्लाइमेट चेंज के फोसिल फ्यूल के यूज़ की वजह से, उसको भी इसने काफ़ी ज़्यादा रेस किया है। तो यह है दोस्तों Black Revolution. इससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट जीके फैक्ट्स हमने देख लिए हैं जो आपके एग्जामिनेशन के लिए ज़रूरी हैं। बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन हैं उन सारों के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, या फिर आप मेरी प्लेलिस्ट में जाइए एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन, वहाँ पे आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। इसके साथ साथ मैंने आपको दो वीडियोस बताई, एक तो FAME India Scheme काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एक E-Retrofitement। ये दोनों काफ़ी खबरों में थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए, दोनों को जरूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Politics, economy, GK tech, geography, science, environment and ecology की तमाम वीडियोस के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट और CurrentAffairs की बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। GK CurrentAffairs, GK Tricks ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।